दोस्तों, यदि आप केवल 10वीं पास अभ्यर्थी हैं और यदि आपने आईटीआई भी कर रखा है तो ये आपके लिए काफ़ी सुनहरा मौका निकल कर आ रहा है, क्योंकि ऐसा मौका बार-बार नहीं आता है। ये कैंपस सिलेक्शन भर्ती होने वाली है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई एग्जाम नहीं होगी। वैसे तमाम अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जो 10वीं पास है या 10वीं के बाद आईटीआई किए हुए, तो टाटा मोटर्स में आप काम कर सकते हैं। ये अप्रेंटिसशिप के लिए बहाली निकाली जा रही है, कैंपस सिलेक्शन होने जा रही है। इसमें कैसे आप आवेदन करेंगे, कौन कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं। रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि पूरी जानकारी समझ में आ पाए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें। आने वाली सारी अपडेट की जो भी जानकारी होगी आपको मिल पाएगी। छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप टेलीग्राम से जरूर जुड़िए, जहां पर बहुत सारी अपडेट हम शेयर करते रहते हैं। यहाँ पर आप आएंगे हमारे official website online update S T M dot in पे, तो लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में देखेंगे टाटा मोटर्स कैंपस सिलेक्शन भर्ती आपको मिलेगी, जिस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डिटेल आर्टिकल आएगा जिसमें आपको सारी जानकारी मेंशन की गई हो है। ये जो भर्ती के लिए कैंपस सिलेक्शन लगने जा रही है 16 फरवरी 2023 को सुबह 10 बजे होगी, जो कि आ, सरकारी आईटीआई कैंपस सीतामढ़ी शांति नगर में इनका कैंपस सिलेक्शन होने जा रहा है। इसमें देखिए इनका जो नोटिफिकेशन है इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा अप्रेंटिसशिप कैंपस ड्राइव, जो कि लोकेशन बताया गया कि गवर्नमेंट आईटीआई सीतामढ़ी, जो कि आपका टाइमिंग है सुबह 10 बजे से लेकर 10 बजे से लेकर ये शाम 5 बजे तक चलेगा। इसमें वैसे अभ्यर्थी जो भाग लेना चाहते हो 16 फरवरी 2023 को 10 बजे आपको इस लोकेशन पर अपने सभी डॉक्यूमेंट को लेकर जानी है। आगे हम बताएंगे कि कौन कैंडिडेट आवेदन करेंगे और क्या-क्या दस्तावेज आपको लेकर जानी है। देखिए इसमें आवेदन करने वाले जो अभ्यर्थी होंगे, यहाँ पर बताया गया कि आपका आईटीआई पास आउट होनी चाहिए, जो कि 2020, 21 और 22 में आपने पास आउट किया है, तब आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पर आप देखेंगे आपकी जो लोकेशन होगी, जो भर्ती के लिए अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग आपको दी जाएगी, लोकेशन इनका जो आपको बताया गया ये गुजरात में होगी। आपकी एज जो होगी 18 से 23 वर्ष होगी, तो इस फॉर्म को आप अप्लाई करेंगे। और बेसिक मेडिकल के लिए भी बताई गई कि जो अभ्यर्थी आवेदन करेंगे उनका जो आ, ये वेट है आपका 50 के जी मिनिमम होनी चाहिए। और उसके बाद आपकी आंख का भी जो बीएमपी हो उसका भी जांच किया जाएगा, जो कि बताया गया कि 18 टू 25 के बीच होनी चाहिए, तब आप इसके लिए योग्य माने जाएंगे। एलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें जो कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं उनका जो क्वालिफिकेशन होगा, जैसे क्वालिफिकेशन इसमें बताया गया कि जो कैंडिडेट आईटीआई पास आउट है, अगर 10वीं के बाद आपने आईटीआई किया है, हम आगे बताएंगे किस किस ट्रेड में आपने आईटीआई पास आउट किया है तो आप इसके लिए आवेदन करेंगे, वो हम बताएंगे। यहाँ पर डॉक्यूमेंट की बात करें तो ऑल सर्टिफिकेट, जैसा अगर मान लीजिए आप सिर्फ 10वीं पास है, 10वीं पास पे इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो 10वीं की आपकी मार्कशीट होनी चाहिए और आईटीआई इसमें मैंडेटरी है, आईटीआई आपकी होनी चाहिए, क्योंकि आप जान रहे हैं टाटा मोटर्स एक वाहन बनाने वाली कंपनी है जिसमें जितने भी वाहन अभी चल रहे हैं टाटा मोटर्स के, वो बनाने की आपको मौका मिलेगी। बहुत सारी चीजें के बारे में आपको डिटेल यहाँ पर सिखाया जाता है। ये फिलहाल आपका जो इसका ड्यूरेशन प्रोग्राम का है एक सालों का है, लेकिन एक साल में अगर आप अच्छे से सीख लेते हैं तो यहाँ पर आपका क्या होता है कि जॉब को आगे बढ़ाया जाता है, ये आपका परमानेंट जॉब ही कर दिया जाता है। ये आपके स्किल के ऊपर है, ये नहीं है कि अगर आप जाएंगे अच्छे से सीखेंगे नहीं तो आपको छः महीना में भी वहां से निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर सीखना होगा, ये आपके लिए सीखने की मौका है। इस क्रम में आपको पैसा भी मिलेगी जो कि ग्यारह हजार पाँच सौ पचास रुपये आपको सैलरी के रूप में, स्टाइपेंड के रूप में आपको दिए जाएंगे। इसमें भाग लेने के लिए जो कैंडिडेट की ट्रेड होगी वो कम से कम देखिए बताया गया है कि डीजल मैकेनिक होनी चाहिए, फिटर होनी चाहिए, मोटर मैकेनिक होनी चाहिए, वायरमैन होनी चाहिए, वेल्डर होनी चाहिए, मैकेनिस्ट टर्नल होनी चाहिए। इस प्रकार के जो ट्रेड है जैसे पेंटर है, उसके अलावा इलेक्ट्रीशियन है या कोई मैकेनिकल ट्रेड से रिलेटेड कोई अभ्यर्थी है तो इसमें वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें भाग लेने के लिए ये नहीं है कि ये प्रॉपर जिस जिला में आयोजन हो रहा है उसी जिला के अभ्यर्थी करेंगे। आप किसी भी जिले से आ रहे हैं, बिहार के हो, अन्य राज्य के भी हो, अगर आप यहाँ पे रहते हैं तो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इसमें भाग ले सकते हैं। इसमें डॉक्यूमेंट के साथ बताया गया कि अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन आपकी होनी चाहिए। आगे हम जिक्र करेंगे ये रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, उसकी सारी जानकारी मिलेगी। इंपॉर्टेंट डेट में हमने आपको डेट मेंशन कर दिया और साथ ही पैलेस आपको मेंशन है, इस पैलेस पर आपको दस बजे पहुंच जानी है इस डेट को। अगर आप इस प्रकार की जॉब लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए सुनहरा मौका निकल कर आ रहा है। इसमें पार्टिसिपेट करने वाले अभ्यर्थी एक बार पूरी डिटेल आप एक बार जरूर समझ ले। अगर आपको लगता है इसमें आपको भाग लेनी चाहिए, आपको रोजगार चाहिए, आपको कुछ सीखना है जीवन में, अगर आप बैठे हुए हैं तो ये अच्छी मौका हो सकता है। अगर आप कहीं भी अच्छे ढंगों से तैयारी करते हैं तो ये सब पे आप ध्यान नहीं दें, आप आगे की जो प्रिपरेशन है और भी बेहतर ढंगों से करें ताकि इससे भी बेहतर रोजगार आपको मिल पाए। लेकिन आपको लगता है दसवीं के पास बाद आपको पढ़ाई नहीं करनी है, आपको कुछ सीखना है, तो ये आपके लिए एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। यहाँ पर आप आएंगे, एक ऑप्शन आपको मिलेगा अप्रेंटिसशिप पोर्टल रजिस्ट्रेशन का। इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन मांगा जाता है, तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर इन पे रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का विकल्प है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप खुद से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारी जॉब आती है जिससे जुड़ी हम वीडियो नहीं ला पाते हैं, तो उनके सारी अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दी जाती है, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग यहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे आने वाले सारी अपडेट आपको मिलेगी। और ऐसे और भी जानकारी के लिए आप regular online update S T M dot in को वेबसाइट को विजिट करें। लेटेस्ट जॉब में जो भी जॉब आपके लिए चल रही होगी उसकी जानकारी मिलेगी। लेटेस्ट अपडेट में जो भी अपडेट आपके लिए है वो मिलेगी। सरकारी योजना से लेकर आपके रिजल्ट, एडमिट कार्ड, एडमिशन से जुड़ी हर अपडेट आपको समय पर प्रोवाइड की जाती है। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप जरूर साझा करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।